तो दोस्तों Unacademy ने आप सभी के लिए सबसे बढ़िया सब्सक्रिप्शन यानी कि उनके तरफ से सबसे बढ़िया सब्सक्रिप्शन लॉन्च कर दिया गया है, वो भी कम प्राइस में अच्छा आपको मिल जाता है, ठीक है। अब देखिए अगर आप Unacademy प्लस फ्यूचर अगर आप लेना चाहते हैं तो इसमें क्या क्या आपको फ्यूचर मिलता है। देखिए यहाँ पे आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिलेंगे, डेली आपको लाइव क्लासेस, डेली आपको पीडीएफ नोट्स, स्टडी मटेरियल, उसके बाद इंडिया के टॉप एडुकेटर आपको पढ़ाएंगे। यहाँ पे आपको बहुत चीज़ें मिलता है। और साथ ही साथ नीचे आते हैं अर्पित चौधरी सर, रामस्वरूप जानी सर, मयंक चतुर्वेदी सर, जो कि ये लोग इंडिया के टॉप एडुकेटर हैं, ठीक है। अब देखिए हम लोग एक बैच शुरू हो रहा है, सबको पता है कि mission air force X Y batch, ठीक है, एयरफोर्स के लिए कब से स्टार्ट हो रहा है भैया? सिक्स दिसंबर, यानी छः दिसंबर से हम लोग का स्टार्ट हो रहा है, अट्ठाईस फरवरी तक ये बैच चलेगा, ठीक है। तो इसका जो लिंक है ना हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, आप लोग जाइए फटाफट वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। अब देखिए आपको परचेज कैसे करना आपको मैं बता देता हूँ, स्टेप बाय स्टेप देखिएगा। यहाँ पर देखिए गेट सब्सक्रिप्शन पे आपको क्लिक करना है, ठीक है, क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे इस तरह से इंटरफेस दिखेगा। देखिए एक महीने के लिए सोलह सौ, तीन महीने के चार हज़ार, छः महीने के लिए चौंसठ सौ, बारह महीने के लिए आठ हज़ार, चौबीस महीने के लिए छियानवे सौ, बट इतना आपको पेमेंट नहीं करनी है। अब देखो नीचे आते हैं, अब नीचे देखो यहाँ पे दिख रहा है आपको एक महीने का चौदह सौ रुपये यहाँ पे दिख रहा है ना, ये कैसे, तो ये कोड है, ये कोड यूज कर लीजिएगा जी जे ए टी टेन, ठीक है, ये हमारा कोड है जी जे ए टी टेन। ये कोड अगर आप यहाँ पे यूज़ करते हैं आप पे यहाँ पे, तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक महीने के लिए चौदह सौ चालीस, बारह महीने के लिए बहत्तर सौ में ही मिल जाता है, तो कोई ज़्यादा नहीं है, एक दिन का बीस रुपये पड़ रहा है, ठीक है, एक दिन का बीस रुपये तो साल का आपका बहत्तर सौ रुपये हो जाता है, तो बढ़िया है, बेस्ट है। अब आपको क्यूज़ कैसे ज्वाइन करना, how to join cues, जो हम आपको डेली लाइव क्यूज़ कराते हैं वो कैसे, तो देखो भाई यहाँ पे सबसे पहले आप स्टेप फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे टेस्ट पे क्लिक करना, सेकंड स्टेप यहाँ पे क्लिक करना ज्वाइन क्यूज़ पे, और थर्ड स्टेप यहाँ पे क्यूज आईडी आपसे पूछेगा, तो जो हम लोग क्यूज आईडी देते हैं छः डिजिट का, यहाँ पे डाल के आपको अपना क्या कर लेना है, ज्वाइन हो जाना है फटाफट, ठीक है। तो यही बताना था आप सभी को दोस्तों, जितना भी यहाँ पे क्यूज आईडी जितना भी अंक का है यहाँ पे आपको डाल के, उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखिए ज्वाइन क्यूज का ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको क्यूज कर लेना है, ये बिल्कुल फ्री है, ठीक है। तो आप लोग जाके परचेज कर सकते हैं, जैसे आपको मैंने मैंने बताया स्टेप बाय स्टेप, तो काफ़ी बढ़िया है, बेस्ट है, कम प्राइस में आपको अच्छा मिल जाता है, ठीक है। बट कोड को यूज़ कर लीजिएगा G J A T ten, G J A T ten, ये कोड अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है। तो चलिए गाइज अपने टॉपिक पे बात कर लेते हैं।
तो देखिए गाइस, जो आज हम टॉपिक पे बात करेंगे ये बहुत ज़रूरी है सभी को जानना, और यहाँ पे सिर्फ बच्चों का सपोर्ट चाहिए और किसी का नहीं। अगर बच्चे अच्छे हैं तब तो उनके पक्ष में मतलब जीत होगा, अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो समझो कि वो आपके तरफ घाटा जाएगा। क्योंकि एक मेरे पास बच्चा ने कॉल किया था, मैं भी सोच रहा था ये कैसे हो सकता है भाई, सेवेंटी परसेंट भाई का था एडमिट कार्ड नहीं आया, फिफ्टी नाइन परसेंट का आ चुका है। अब बताओ भाई, थोड़ा सा अपने दिमाग से सोचो, एक बार सोच के देखो कि कैसा लगता है। और जो कि सेम स्टेट है, मतलब उन्होंने बताया कि सर हम यूपी से हैं, ठीक है, यूपी कानपुर। तो ये कैसा आपको सोच के एक बार लगता है, कमेंट बॉक्स में एक बार मेरे को जरूर बताना कि जिसका सत्तर परसेंट है उनका एडमिट कार्ड नहीं आया और जिनका फिफ्टी नाइन परसेंट है उनका एडमिट कार्ड आ गया। मतलब कि यहाँ पे किस तरह से शॉर्ट लिस्टेड किया जा रहा है। अब कहीं एग्ज़ाम हो रहा है क्या उसमें कि कहीं बच्चा वैसे ही एग्ज़ाम दे दे रहा है, ऐसा क्या नियम है भाई, ऐसा क्या चीज़ चल रहा है यूट्यूब पे? यूट्यूब पे नहीं, ऐसा क्या सी ए एस बी वाले जितने भी वहाँ के सर लोग हैं, मैं मान मन्या मतलब ऐसा नहीं कि हम Indian Airforce का मान मर्यादा नहीं करता, बिल्कुल करता हूँ, लेकिन ये बिल्कुल गलत हो रहा है। कहाँ पे? क्योंकि ये सोचा जाए एक बार कि सत्तर परसेंट गायब और फिफ्टी नाइन परसेंट शॉर्ट लिस्टेड। दस तारीख के एग्जाम से एक बार आप कॉल रिकॉर्डिंग एक बार सुना दूंगा आपको मैं, एक बार सुन लो पहले, सबसे पहले। दोस्तों ये कॉल रिकॉर्डिंग आप लोग आराम से सुनना, बहुत चीज़ें दिखाएगा, बहुत समझाएगा आपको, सुनो।
आपका है सेवेंटी परसेंट है। हेलो,
यस सर।
आपका एडमिट कार्ड नहीं आया है?
नहीं।
आ, उनका कितना परसेंट है? सिक्सटी कितना?
फिफ्टी नाइन।
फिफ्टी नाइन।
यस।
और उनका एडमिट कार्ड आ चुका है?
यस।
अच्छा।
उनकी दस तारीख को रैली है।
अच्छा, और जो कि सेम, मतलब आप भी यूपी से, वो भी यूपी से?
हाँ, वो भी है पीछे। वो मेरा दोस्त ही है, दस वाला बैच है।
अच्छा। तो ये तो एक काम करेंगे, आप एक मेल कीजिए इंडियन नेवी, Indian Airforce को।
यस।
तो दोस्तों आपने उस स्टूडेंट्स का आपने आवाज़ सुन लिया, सब चीज़ सुन लिया, हमने कोई एडिटिंग नहीं किया है, ठीक है, बस उनसे बात हुआ था तो हमने कॉल रिकॉर्डिंग की है, ठीक है। अब उनका जहाँ तक देखा जाए, अगर लगता है कि भाई सत्तर परसेंट गायब, फिफ्टी नाइन परसेंट एडमिट कार्ड, तो चल क्या रहा है, मतलब हम लोग को यही जानकारी चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। तो आप लोग जितना हो सकेगा आप लोग ट्वीट करो, मेल करो, वही फ़ायदा रहेगा, आपके पक्ष में जाएगा। नहीं तो कोई बच्चा बोलेगा भी नहीं। आजकल देखो मैं बहुत चीज़ देखता हूँ कि लोग बहुत कम जिनके इंटरेस्ट है ना, मतलब जैसे कि मान लो कि सौ बच्चा है पढ़ने वाला तो उसमें से दस ही बच्चा जो ऐसा होगा जो कि वो फोकस करेगा, मतलब कि हर क्षेत्र में कि वो विरोध भी करेगा, सब काम करेगा, लेकिन उसमें नाइन्टी परसेंट ऐसे बच्चे हैं जो कि क्या करते हैं पता है, चलो भाई सब लड़ रहे हैं ना, दस लड़ेगा जीतेंगे, हम भी जीतेंगे, नहीं जीते, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए साथियों। आपको यहाँ पे आपका मजबूत मजबूती लाना पड़ेगा, तभी तो काम होगा, नहीं तो आप भी ऐसे रहेंगे। और हम लोग कितना जोर शोर कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते हम लोग ज़्यादा। हम लोग एक माध्यम से आपको बता सकते हैं कि आप लोग सारे जन मिल के करो काम, लेकिन जीतना है आपको ना, मेरे को नहीं जीतना है, वो जीतना है आपको। हम अपना दम लगा रहे हैं फिर भी आप दम नहीं लगा रहे हैं, तो दम लगाओ भाई, नहीं तो ऐसे ही ताकते रह जाएंगे, काम होता रहेगा। तो यही चीज़ बताना था, बच्चों के साथ काफ़ी धोखाबाजी हो रहा है। और एक चीज़ सोचो यार कि मान लो ठीक है सत्तर परसेंट वाला का एडमिट कार्ड नहीं आता और फिफ्टी परसेंट वाला के एडमिट कार्ड आ गया, ठीक है। ऐसा भी होता था कि पहले मैं सुना था कि भाई अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट वालों को ही एडमिट कार्ड आएगा, चालीस पचास साठ उनका नहीं आता है। मतलब कि अब मान लो सपोज that एक चोर है और एक है पुलिस, ठीक है, चोर और एक पुलिस। चोर मतलब कि जैसे कि जो पढ़ा है बच्चा वो चोर बन गया और जो नहीं पढ़ा है वो पुलिस बन गया, तो कभी पकड़ पाएगा वो? कभी नहीं पकड़ेगा, क्योंकि वो तो पैसा दे के कैसे कैसे नौकरी लग गया, क्या वो क्या जानता, कौन कोई जानता है। एक चोर जो है वो बेचारा बहुत पढ़ा है, लेकिन एक पुलिस जो है वो क्या लग गया है, ऐसे ही कहीं से लग गया होगा, तो कभी पकड़ पाएगा उसका? कभी पकड़ेगा वो? कभी नहीं पकड़ पाएगा। इसलिए क्योंकि उसके पास ज्ञान है और आपके पास ज्ञान नहीं है, तो सत्तर परसेंट सिक्सटी परसेंट मायने नहीं रखता। जब यही है तो भाई देखो भाई अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट वाले बच्चे भाई ये एयरमैन बनने के लिए इतना है, तो बच्चे लोग क्यों इतना डिप्रेस्ड हो जाते हैं? कहीं कहीं आप देखे होंगे कि लोग सुसाइड कर लेते हैं, ये कर लेते हैं, यही सब फोर्स होता है ना उनके माइंड पे, यार ऐसा काम, ये काम, वो काम, तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा ये सब होता है। तो इसलिए हम Indian Airforce के जितने भी लोग हैं या फिर जितने भी वर्क कर रहे हैं या फिर जो लोग ऑफिसर ग्रेड पे जो लोग भी सर हैं, उनसे रिक्वेस्ट यही रहेगा। खैर अगर आप वीडियो देख रहे हैं सर, तो मेरा पूरा यही रहेगा कि बच्चों को कम से कम लाइफ का एक बार मौका दिया जाए, दो बार मौका, ताकि उनका लगे कि हाँ हमने मौका लिया था बट नहीं हुआ, कोई दिक्कत नहीं। हर चीज़ तो यहाँ पे तो हार्ड ही है, एग्जाम हार्ड है, ग्रुप डिस्कशन, यूपी बिहार वाले के बच्चे के पास बहुत ज़्यादा ग्रुप डिस्कशन में दिक्कत होता है। एक्चुअली में ऐसा भी होता है, अगर आपका ऐसा ही है तो ग्रुप डिस्कशन में अगर लेके भी छाटते हैं वहाँ पे, तो बच्चों को लगेगा कि हाँ भाई हमने ग्रुप डिस्कशन में छाटा था, लेकिन डायरेक्ट एडमिट कार्ड से उनको आउट कर दिया जाएगा तो उनका मनोबल कैसे बढ़ेगा? देश का सेवा करने को उनका मन है, तन है, ठीक है, लेकिन वो सब चीज़ें उनको नहीं मिल पा रहा है। तो ये सब चीज़ें थोड़ा सा हल्ला बोल तो होना चाहिए भाई, क्योंकि ऐसे कब तक बैठेंगे, आप लोग कैसे करेंगे, हम लोग कितना जोर लगाएंगे, आप लोग भी लगाओ, मेरे साथ मिलो और जोर लगाओ, नहीं तो ऐसे ही तकते देखते रह जाएंगे, उल्टा फुल्टा काम चलता रहेगा, सब काम गड़बड़ चलता रहेगा। पिछली बार ऐसे हुआ, मैंने देखा पिहिटा वाला दानापुर में ये कुछ बच्चे वहाँ पे गलत डिजिट डाल के अपना परसेंटेज बढ़ा के एडमिट कार्ड, और जिनका 80% था वो तो एडमिट ही कार्ड नहीं आया, तो ऐसा भी कांड हुआ था। तो फिर से आया था, पता नहीं क्या। तो अब मेरे को तो कुछ पता नहीं चलता डिफेंस में क्या चल रहा है आजकल, मेरे को बिल्कुल कुछ पता नहीं चल रहा है कि क्या होगा कैसे होगा। बस आपको मैं थोड़ा सा बताना चाहता था, बता दिया। अब यहाँ से जिम्मेवारी है आपकी, आप देखो भैया आपको कैसे क्या आइडिया करना है। हम लोग तो पूरा, हम एक ट्वीट करते हैं तो आप भी करो, उनको भी बोलो, उनको भी बोलो, तब ना होगा। एक हम ट्वीट कर देंगे तो मेरे उतना से क्या हो जाएगा, कुछ नहीं फायदा होगा। तो इसलिए सबको मिलना बहुत ज़रूरी है, एक साथ एकता बनाना बहुत ज़रूरी है। एकता नहीं बनाएंगे घाटा होगा आपका और हमारा, ठीक है। चलिए गाइस अभी के लिए इतना ही बताना था। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, जितने ग्रुप में जुड़े वहां पे भी शेयर कर देना। चलो guys, thank you so much, love you all guys.